नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 6 सितंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। नीतीश कैबिनेट की बैठक में कुल 32 एजेंडों पर लगी मुहर। श्री Krishna Janmashtami व चेहल्लुम पर सुरक्षा के पुख्ता प्रबंध। online driving licence के लिए इस website पर करें online आवेदन। दिलेर मेहंदी अब भोजपुरी जगत में मचाएंगे धमाल। वनडे विश्व कप 2023 के लिए टीम इंडिया की हुई घोषणा। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। एसएससी ने निकाली 307 Hindi Translator के पदों पर भर्ती। एसएससी के द्वारा Hindi Translator के कई पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों से आवेदन मांगे गए हैं। ऐसे में जो उम्मीदवार इन पदों पर आवेदन करना चाहते हैं वे आधिकारिक website ssc.nic.in पर जाकर online तरीके से आवेदन कर सकते हैं। इन पदों पर आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार के पास हिंदी अंग्रेजी में पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। साथ ही ट्रांसलेशन में डिप्लोमा कोर्स भी होना अनिवार्य है। वहीं इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन को देखा जा सकता है। online driving licence के लिए इस website पर करें online आवेदन। अगर आप भी online driving licence बनवाने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार online driving licence के लिए online आवेदन करने के लिए website H T T P S colon slash slash Sarathi dot Parivahan dot G O V dot in slash Sarathi service slash state selection dot D O पर जाकर आवेदन किया जा सकता है। बता दें कि इससे online आवेदन करने की सुविधा के अलावा टेस्ट के लिए online time slot booking की सुविधा भी प्रदान की जाएगी। इसके अलावा टेस्ट के लिए हिंदी और अंग्रेजी दोनों तरह की भाषाओं का विकल्प मिलेगा और स्पीड पोस्ट के माध्यम से driving licence को घर तक पहुंचाने की सुविधा मिलेगी। नीतीश कैबिनेट की बैठक में कुल 32 एजेंडों पर लगी मुहर। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा कैबिनेट की बैठक आयोजित की गई, जिसमें विभिन्न विभागों से जुड़े कुल 32 एजेंडों पर मुहर लगाए गए, जिसमें Punouradham मंदिर के विकास के लिए सरकार की ओर से बहत्तर करोड़ सैंतालीस लाख रुपए की राशि की स्वीकृति दी गई। तो वहीं इसके अलावा गया जी धाम में धर्मशाला के निर्माण के लिए कुल 120 करोड़ 15 लाख पच्चीस हजार रुपए, patna विश्वविद्यालय में विज्ञान ब्लॉक जी प्लस सेवन, नए बालिका छात्रावास दो ब्लॉक जी प्लस नाइन एवं स्टाफ क्वार्टर के निर्माण के लिए एक अरब तिरसठ करोड़ साठ लाख उनतीस हजार रुपए की मंजूरी दी गई। शहरी गरीबों के लिए सामाजिक जागरूकता, संस्थागत विकास एवं जीविकोपार्जन से जुड़ी तमाम योजनाओं को बगैर निकाय में जीविका के माध्यम से कराने का फैसला लिया गया। छुट्टी कैलेंडर 2024 को मंजूरी दी गई, जिसमें रविवार मिलाकर कुल छप्पन दिन की छुट्टी मिलेगी। चतुर्थ कृषि रोड मैप के अंतर्गत डीपीआर के अधीन दलहन फसलों के विकास हेतु वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस में कुल एक सौ आठ करोड़ उनसठ लाख पैंतीस हजार तीन सौ उनहत्तर रुपए की स्वीकृति दी गई है। एकीकृत बागवानी विकास मिशन की उप योजना राष्ट्रीय बागवानी मिशन के लिए छियालीस करोड़ आठ लाख पचहत्तर हजार रुपए की स्वीकृति दी गई। कृषकों के खेत तक सिंचाई उपलब्ध कराने हेतु एक सौ पच्चीस करोड़ इकसठ लाख इकहत्तर हजार रुपए की स्वीकृति दी गई है। इसके अलावा सरकार की ओर से इस मीटिंग में कई अन्य एजेंडों पर भी मुहर लगाई गई।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे मंडन धाम के बारे में। मंडन धाम saharsa जिले के महिषी गांव में स्थित है। यह आठवीं शताब्दी के महान विद्वान और तत्वज्ञानी पंडित मंडन मिश्रा के जन्मस्थली के रूप में भी जाना जाता है। इस स्थान के साथ एक रोचक कथा जुड़ी हुई है। ऐसा कहा जाता है कि पंडित मंडन मिश्रा अपनी पत्नी भारती के साथ भारतीय तत्वज्ञान में बहुमूल्य योगदान दिया, जो कि आदि शंकराचार्य के वरिष्ठ समकालीन थे। सनातन धर्म के प्रचार के लिए आदि शंकराचार्य ने मंडन के साथ दार्शनिक बहस के लिए महिषी का दौरा किया था। मंडन धाम की कई बहुमूल्य पुस्तकें भी हैं, जैसे ब्रह्मसिद्धि, मीमांसु नुक्रमणिका और विधि विवेक, जो कि मंडन द्वारा रचित है। इस धाम पर विभिन्न राज्यों से लोग आते हैं, विशेष रूप से दक्षिण भारत के लोग। मंडन धाम विद्वानों की कर्मभूमि रही है और यहाँ जाना अपने आप में गर्व की बात होगी। Shri Krishna Janmashtami व चेहल्लुम पर सुरक्षा के पुख्ता प्रबंध। आज यानी कि 6 सितंबर को Shri Krishna Janmashtami मनाया जाने वाला है, तो वहीं कल यानी कि 7 सितंबर को चेहल्लुम मनाया जाने वाला है। ऐसे में इन दोनों पर्वों को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। बता दें कि 20 वरीय मजिस्ट्रेट के नेतृत्व में 260 स्थानों पर 274 मजिस्ट्रेट और पुलिस अधिकारियों के साथ ही 5000 से अधिक जवान तैनात किए जाने वाले हैं। मालूम हो कि सुरक्षा को लेकर उप विकास आयुक्त तनय सुल्तानिया और एसएसपी राजीव मिश्रा के द्वारा जिलाधिकारियों और प्रतिनियुक्ति अधिकारियों को सजग रहने, सोशल मीडिया सेल को क्रियाशील रखने, असामाजिक तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने, अफवाहों का तत्काल खंडन करने जैसे निर्देश दिए गए हैं। आपात स्थिति से निपटने के लिए क्यूआरटी यानी कि क्विक रिस्पांस टीम और मोबाइल पार्टी को सक्रिय रहने का भी निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि इससे पहले बिना लाइसेंस जुलूस निकालने और डीजे पर सौ प्रतिशत रोक लगाने का भी निर्देश जारी किया जा चुका है। बैंकों से अब डिजिटल धोखाधड़ी करना होगा मुश्किल। इन दिनों साइबर अपराध के मामले में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में बैंकों के साथ होने वाले ऑनलाइन डिजिटल धोखाधड़ी को रोकने के लिए सभी बैंकों के द्वारा रिजर्व बैंक के साथ मिलकर एक नए पोर्टल के निर्माण की योजना बनाई गई है, जिस पर बैंकों के साथ धोखाधड़ी करने वालों की जानकारी एक जगह उपलब्ध हो जाएगी, जिससे कि अगर उस व्यक्ति के द्वारा दोबारा बैंकों से धोखाधड़ी करने की कोशिश की जाएगी तो उसकी पहचान पहले से हो जाएगी, यानी कि फ्रॉड के द्वारा एक खाते का इस्तेमाल दोबारा धोखाधड़ी करने के लिए नहीं किया जा सकेगा। साइबर एक्सपर्ट के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस पोर्टल की मदद से सभी कर्जदाताओं को धोखाधड़ी के मामले के बारे में जानकारी भी दी जा सकेगी। बिहार के इस जिले में सात से बाईस सितंबर तक चलेगा रोजगार मेला। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि जनसंपर्क विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार श्रम संसाधन विभाग के द्वारा 7 सितंबर से लेकर 22 सितंबर तक बिहार के nawada जिले में प्रखंड स्तर पर रोजगार मेला का आयोजन करने वाला है, जिसमें से 7 सितंबर को हिसुआ प्रखंड कार्यालय में कैंप का आयोजन किया जाएगा, तो वहीं 8 सितंबर को काशीचक प्रखंड कार्यालय में, 9 सितंबर को कौवाकोल प्रखंड कार्यालय में, ग्यारह सितंबर को नारतीगंज प्रखंड कार्यालय, बारह को आईटीआई मैदान, तेरह को पकड़ी बरामा प्रखंड कार्यालय, चौदह को वारसलीगंज प्रखंड कार्यालय, पंद्रह को अकबरपुर प्रखंड, सोलह को गोविंदपुर प्रखंड कार्यालय, अठारह को मेस्कॉट प्रखंड कार्यालय, उन्नीस को नरहट प्रखंड कार्यालय, बीस को रजौली प्रखंड कार्यालय, इक्कीस को रोह प्रखंड कार्यालय, बाईस को सिरदला प्रखंड कार्यालय में सुबह दस बजे से शाम चार बजे तक जॉब कैंप का आयोजन किया जाएगा। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार अपने शैक्षणिक प्रमाण पत्र और आधार की छाया प्रति, रंगीन फोटो एवं बायोडाटा के साथ एनसीएस पोर्टल पर निबंधित कर कैंप में शामिल हो सकते हैं। बता दें कि निबंधित कराने की सुविधा कैंप स्थल पर भी उपलब्ध करवाई जाएगी। इस जॉब कैंप में मैट्रिक पास से ग्रेजुएशन पास तक के उम्मीदवार भाग ले सकते हैं। वन स्टेशन वन प्रोडक्ट के तहत 48 स्टेशनों पर खुलेंगे स्टॉल। स्थानीय लोगों को स्वरोजगार का अवसर मिल सके, इसको लेकर वन स्टेशन वन प्रोडक्ट के तहत बहुत जल्दी सोनपुर मंडल के 48 स्टेशनों पर आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत स्थानीय हस्तशिल्प व उद्योगों को बढ़ावा देने की पहल के तहत स्थानीय उत्पादन जैसे कि खाद्य पदार्थ, हस्तशिल्प उत्पाद, कलाकृतियां, हथकरघा इत्यादि क्षेत्र विशेष के विशिष्ट उत्पादों को रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर प्रदर्शनी सह बिक्री के लिए स्टॉल लगाए। बता दें कि वर्तमान में इस तरह के स्टॉल पायलट प्रोजेक्ट के तहत सोनपुर मंडल के नौ स्टेशनों पर शुरू किए जा चुके हैं, जिनमें Muzaffarpur junction, Sonpur station, Hajipur station, Barauni station, Begusarai station, Khagaria station, Shahpur Patori station, Mansi station और नवगछिया स्टेशन के नाम शामिल है। ऐसे में वे लोग जो स्टॉल लेने के इच्छुक हैं, वे संबंधित स्टेशन मैनेजर या वाणिज्य निरीक्षक अथवा एसएसओ से संपर्क कर आवेदन कर सकते हैं। बिहार के बैंकों में पड़ा है 250 करोड़ से अधिक अनक्लेम्ड मनी। भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा एक पोर्टल की शुरुआत की गई है, जिसके माध्यम से आम लोग एक ही जगह पर कई बैंकों में जमा लावारिस राशि में अपनी राशि को ढूंढने में आसानी होगी। बता दें कि पोर्टल का नाम उद्गम पोर्टल है और इसका उद्देश्य बैंकों में पड़े अनक्लेम्ड राशि को उनके सही खाता धारक या उसके नॉमिनी तक पहुंचाना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार के बैंकों के शाखाओं में हजारों की संख्या में ऐसे खाते हैं जहां पिछले 10 वर्षों से कोई लेन देन नहीं हुए हैं। इन बैंक खातों में करीब 250 करोड़ से अधिक अनक्लेम्ड राशि जमा है। इसमें राज्य सरकार के सैंतालीस बैंक खातों में करीब बत्तीस करोड़ अनक्लेम्ड मनी के रूप में वर्षों से पड़ा हुआ है। वहीं अगर हम देश की बात करें तो देश के बैंकों में अनक्लेम्ड राशि करीब पैंतीस हजार करोड़ रुपए है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे अमित दत्त के बारे में। अमित दत्त का जन्म आज ही के दिन 1973 में हुआ था। यह एक भारतीय वैज्ञानिक, आनुवंशिकीविद और टाटा मेमोरियल सेंटर के advance centre for treatment research and education in cancer के प्रमुख अन्वेषक हैं। फाइब्रोब्लास्ट ग्रोथ फैक्टर रिसेप्टर पर अपने अध्ययन के लिए जाने जाने वाले Dutt Wellcome Trust DBT India Alliance intermediate fellow हैं। वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए भारत सरकार के शीर्ष एजेंसी वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने उन्हें 2017 में चिकित्सा विज्ञान में उनके योगदान के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से सम्मानित किया, जो सर्वोच्च भारतीय विज्ञान पुरस्कारों में से एक है। अमित दत्त को कैंसर अनुवांशिक के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान देने के लिए जाना जाता है, जिससे बीमारी और इसके अनुवाद संबंधी संभावनाओं के बारे में हमारी समझ का विस्तार हुआ है। उन्होंने एक जीनोम हस्ताक्षर की भी पहचान की जो तंबाकू चबाने को मौखिक कैंसर से जोड़ता है। उनके अध्ययन को कई लेखों और रिसर्च गेट के माध्यम से प्रलेखित किया गया है।
न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 के तहत सभी नियोजकों को इतना भुगतान मिलना अनिवार्य। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 के तहत सभी नियोजकों को सरकार द्वारा नियत की गई न्यूनतम मजदूरी का भुगतान किया जाना अनिवार्य है, जिसके तहत अकुशल कोटि के कामगारों को तीन सौ अट्ठासी रुपये प्रतिदिन, अर्ध अकुशल कोटि के कामगारों को चार सौ तीन रुपये प्रतिदिन, कुशल कोटि के कामगारों को चार सौ इक्यानवे रुपये प्रतिदिन, अति कुशल कोटि के कामगारों को छह सौ रुपये प्रतिदिन और पर्यवेक्षीय या लिपिकीय कोटि के कामगारों को ग्यारह हजार एक सौ सात रुपये प्रतिदिन भुगतान किया जाना निर्धारित किया गया है। ऐसे में न्यूनतम मजदूरी का भुगतान नहीं करने पर दोषी नियोजकों के विरुद्ध न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 के तहत कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए विभागीय website H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash labour के अधिसूचना सेक्शन से जानकारी प्राप्त की जा सकती है। वहीं किसी भी प्रकार की शिकायत और समाधान हेतु संबंधित प्रखंड के श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी अथवा जिलों में श्रम अधीक्षक के कार्यालय में संपर्क किया जा सकता है। अब कामकाजी लोग भी ले सकेंगे बीटेक और बीई इंजीनियरिंग की डिग्री। एसटीईटी के द्वारा इंजीनियरिंग विश्वविद्यालय के कुलपति को पत्र लिख यह जानकारी दी गई है कि अब कामकाजी लोग भी इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल कर सकेंगे। ऐसे में इसी सत्र से कामकाजी लोगों के लिए भी बैचलर और इंजीनियरिंग और बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी का कोर्स शुरू कर दिया जाए। बता दें कि कामकाजी लोगों के लिए इंजीनियरिंग के तीन कोर्स चलाए जाएंगे। ऐसे में कौन सा कोर्स शुरू होगा यह विश्वविद्यालय तय करेगा। बता दें कि इन कोर्स के लिए एक कॉलेज में नब्बे लोगों का दाखिला लिया जाएगा, यानी कि एक कोर्स में तीस कामकाजी लोगों का दाखिला लिया जाएगा। इस कोर्स को एस I C T E और एन बी ए से मान्यता प्राप्त कॉलेज के द्वारा चलाया जाएगा। बता दें कि S I C T E की ओर से इसको लेकर विश्वविद्यालय को गाइडलाइन भेज दिया गया है, जिसके अंतर्गत कामकाजी लोगों के कार्यालय और कॉलेज की दूरी 50 किलोमीटर के बीच होनी चाहिए और जिन्हें नौकरी करते हुए कम से कम एक वर्ष पूरे हो गए हों। दिलेर मेहंदी अब भोजपुरी जगत में मचाएंगे धमाल। बहुत जल्द ही बॉलीवुड और पंजाबी में अपनी गायकी से धमाल मचाने के बाद दिलेर मेहंदी भोजपुरी जगत में भी धमाल मचाने वाले हैं। दरअसल दिलेर मेहंदी के द्वारा भोजपुरी जगत के हिट मशीन कहे जाने वाले खेसारी लाल यादव के फिल्म में चार गानों को अपनी आवाज दी गई है। बता दें कि खेसारी लाल यादव की जिस फिल्म में दिलेर मेहंदी के द्वारा चार गाना गाया गया है, उस फिल्म का नाम रंग दे बसंती है, जो कि एस आर के म्यूजिक फिल्म के बैनर तले बनी है और उस फिल्म के निर्देशक प्रेमांशु सिंह हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह फिल्म देशभक्ति पर आधारित फिल्म है, जिसमें खेसारी लाल यादव के अलावा रति पांडे, डायना खान, अमित तिवारी, मीर सरवर, फिरोज खान, राजप्रेमी और सुजान सिंह भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाले हैं। बता दें कि दिलेर मेहंदी के द्वारा भोजपुरी फिल्म में गाना गाने को लेकर कहा गया है कि उन्हें यह गाना गाकर बहुत ही अच्छा लग रहा। इस गाने को हर घर में बजाया जाएगा और लोगों को यह बहुत पसंद आएगा। बिहार का मूल निवासी होने के नाते भोजपुरी भाषा और उद्योग दोनों मेरे बहुत करीब है।
दवाओं का समय से उपयोग सुनिश्चित सुनिश्चित दवाओं का समय से उपयोग सुनिश्चित करने की बनी नई नीति। बिहार के अस्पतालों में उपलब्ध दवाओं का समय से उपयोग किया जा सके और उसे एक्सपायरी होने से रोका जा सके, इसको लेकर बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा एक नई नीति बनाई गई है, जिसके तहत दवाओं के एक्सपायर होने से पहले ही अलर्ट का इंतजाम किया जाएगा। इसके अलावा इस नई नीति में यह भी प्रावधान होगा कि अगर एक जिले में दवा की खपत नहीं हो रही तो उसे दूसरे जिले में भेजा जाएगा। बता दें कि इस नई नीति के तहत दवाओं की एक्सपायरी छह महीने से कम रहने पर पहले अलर्ट देने का प्रावधान बनाया गया है, तो वहीं तीन माह रहने पर दूसरा, एक माह रहने पर तीसरा, जबकि अंतिम महीने में हर एक सप्ताह BMSICL को अलर्ट करने को कहा गया है। वहीं अगर दवाओं की खपत कम हो रही है तो तीन महीने पहले बगल के जिलों में भेजने का निर्देश दिया गया है। इसके अलावा दवाओं को उचित वातावरण में भंडारण करने को भी कहा गया है। उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व के जिलों में वज्रपात की संभावना। बिहार में इन दिनों मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में कहीं बारिश तो कहीं धूप जैसे हालात हैं। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार 10 सितंबर तक बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार इस दौरान मेघ गर्जन और बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं इस दौरान प्रदेश में येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। साथ ही प्रदेश के कई स्थानों पर ठनका गिरने की भी संभावना जताई गई है। बता दें कि राजधानी patna में भी बूंदाबांदी होने की संभावना जताई जा रही है। छह सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की पूरी संभावना है। साथ ही सात सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, sheohar, sitamarhi, madhubani, supaul, अररिया और kishanganj जिलों के एक या दो स्थानों पर बारिश होने की पूरी संभावना है। बिना एग्जाम के ही सरकारी स्कूल के शिक्षक बनेंगे प्रधानाध्यापक। इन दिनों बिहार में शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब एक और आदेश जारी किया गया है, जिसके तहत अब राज्य के सरकारी स्कूलों में खाली पड़े प्रधानाध्यापक के पद को भरने के लिए एक नई व्यवस्था अपनाई गई है। दरअसल विभाग की ओर से जिला शिक्षा पदाधिकारियों को जिम्मेदारी देते हुए निर्देश दिया गया है कि 10 सितंबर तक राज्य के मध्य विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के खाली पड़े पदों को भर दिया जाए। आदेश में कहा गया है कि मध्य विद्यालयों में पदस्थापित स्नातकोत्तर योग्यताधारी स्नातक शिक्षकों को अपने ही वेतनमान में प्रधानाध्यापक के पद पर पूर्ण रूप से कार्य करने के लिए पदस्थापित किया जाए। ऐसे में अगर इस तरह के शिक्षक मौजूद नहीं होते हैं तो स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक को भी अपने वेतनमान में प्रधानाध्यापक के पद पर पूर्ण रूप से कार्य करने के लिए पदस्थापित किया जाए और फिर स्नातक प्रशिक्षित के रिक्त पदों पर प्राथमिक मध्य विद्यालय में मूल कोटि के स्नातक योग्यताधारी सहायक शिक्षकों को अपने वेतनमान में मध्य विद्यालय के स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक के पद पर पदस्थापित किया जाए। इस पदस्थापन में दिव्यांग एवं महिला शिक्षकों को प्राथमिकता दी जाए। बिहार के इस गांव में आ रहे हैं ये धांसू प्रोजेक्ट। बिहार के jamui जिला स्थित एक गांव के लोगों को बहुत जल्द ही अच्छा फायदा मिलने वाला है। दरअसल jamui जिला में 231 एकड़ जमीन पर 125 मेगावाट क्षमता वाला सोलर पावर प्लांट लगाया जाएगा। मालूम हो कि इसको लेकर भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है।
ग्रामीणों के द्वारा 231 एकड़ जमीन की रजिस्ट्री सतलज जल विद्युत निगम को की गई है। इस पर निविदा भी जारी हो गई है और मिली जानकारी के अनुसार इस प्लांट से सोलर विद्युत का उत्पादन जून 2024 से शुरू हो जाएगा। हालांकि 125 मेगावाट सोलर प्लांट लगाने के लिए 300 एकड़ भूमि की आवश्यकता होती है, लेकिन 231 एकड़ जमीन होने के कारण फिलहाल यहाँ 90 मेगावाट सोलर पावर प्लांट ही लगाया जाएगा और आगे चलकर भविष्य में इसे और भी विस्तृत किया जाने की योजना है। मालूम हो कि jamui के अलावा बांका में भी इस तरह के प्रोजेक्ट पर काम जारी है। patna ऑटो स्ट्राइक खत्म, आज से सड़कों पर दौड़ेगी ऑटो। ऑटो स्टैंड हटाने से नाराज ऑटो चालकों के द्वारा पिछले कई दिनों से patna जंक्शन गोलंबर से patna पूर्वी क्षेत्र के बीच हड़ताल किया जा रहा था। वहीं बीते दिन ऑटो चालकों के समर्थन में ऑटो रिक्शा यूनियन के द्वारा संयुक्त मोर्चा बनाकर ऑटो और ई रिक्शा चालक संघ के द्वारा एक दिवसीय हड़ताल किया गया, जिसका असर सड़कों पर सुबह से ही देखने को मिल रहा था। लेकिन अब यह हड़ताल खत्म हो गया है, यानी कि आज से patna की सड़कों पर ऑटो चलनी शुरू हो जाएगी। बता दें कि ऑटो चालक संघ के उपाध्यक्ष नवीन मिश्रा के द्वारा ऑटो हड़ताल खत्म करने की घोषणा करते हुए कहा गया है कि यात्रियों की परेशानियों को देखते हुए इस हड़ताल को खत्म करने का फैसला लिया गया। हमारी मांग अब तक मानी नहीं गई है, लेकिन यात्रियों की परेशानी को देखते हुए यह फैसला लिया गया है। डिप्रेशन से बचने के लिए अपनाएं ये आसान तरीका, किसी भी लक्षण को न करे अनदेखा। आज के दौर में डिप्रेशन या अवसाद आम बीमारी हो गई है। ऐसे में बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार डिप्रेशन या अवसाद के कुछ लक्षण होते हैं जिन्हें अनदेखा करना हमारे लिए हानिकारक हो सकता है। जैसे किस प्रकार की स्थिति में हमें स्पष्ट रूप से सोचने में कठिनाई होती है, दैनिक क्रियाकलापों को करने में कठिनाई होती, नकारात्मक विचारों का आना, एकाग्रता में कमी, आदत में परिवर्तन, क्रोध, भय, चिंता, उदासी और खुशी की निरंतर अनुभूति, वैसी चीजें दिखाई या सुनाई देना जो आसपास हो ही नहीं और खुद को मारने की सोचना या प्रयास करना जैसे लक्षण शामिल हैं। वहीं इस तरह की समस्या के निदान हेतु टोल फ्री नंबर एक चार चार एक छह टेली मानस पर बात कर अपनी परेशानियों को बताया जा सकता है, क्योंकि बात करने से ही बात बनती है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर 104 पर संपर्क किया जा सकता है। अमित शाह फिर आ रहे हैं बिहार, इस दिन होगा आगमन। गृह मंत्री अमित शाह एक बार फिर से बिहार 16 सितंबर को आने वाले हैं। बता दें कि इस दौरान वे एक दिवसीय दौरे पर बिहार आएंगे, जिसमें वे झंझारपुर में जनसभा को संबोधित करने वाले हैं। बता दें कि पिछली बार अमित शाह बिहार 29 जून को आए थे और उस दौरान उन्होंने lakhisarai में जनसभा को संबोधित किया था। ऐसे में अमित शाह के झंझारपुर के दौरे को ऐतिहासिक बनाने के लिए भाजपा की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। मालूम हो कि एक साल के अंदर अमित शाह का बिहार के लिए यह छठा दौरा है, जिसमें उनका सबसे पहला बिहार दौरा तेईस और चौबीस सितंबर दो हज़ार बाईस को हुआ था, जिसमें उन्होंने सीमांचल से जनसभा को संबोधित करते हुए 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारियों का आगाज किया था।
शिव मंदिर में पूजा विधि को लेकर घिरे लालू यादव पर बेटी रोहिणी ने दिया जवाब। पिछले दिनों राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अपनी पत्नी और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के साथ सोनपुर स्थित बाबा हरिहर नाथ मंदिर पहुंचे थे, जहां उन्होंने भगवान शिव की पूजा अर्चना की थी और उनका रुद्राभिषेक किया था। वहीं अब लालू यादव की पूजा करने के दौरान की एक तस्वीर वायरल हो रही है, जिसमें अर्घा में ही लालू यादव हाथ धोते नजर आ रहे हैं। ऐसे में अब इस तस्वीर को लेकर तरह तरह की बयानबाजी शुरू हो गई है। लेकिन इसी बीच लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य के द्वारा एक वीडियो पोस्ट कर इसका जवाब दिया गया है। दरअसल रोहिणी आचार्य के द्वारा शेयर किए गए इस वीडियो में उत्तर प्रदेश के सरकार के मंत्री सतीश शर्मा को पूजा के बाद अर्घा में हाथ धोते नजर आ रहे हैं। वहीं इस वीडियो को शेयर करते हुए रोहिणी आचार्य द्वारा लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री सतीश शर्मा का कारनामा देखिए, भाजपा के लोग सर्वशक्तिमान हैं, इनके लिए सब पाप पुण्य हो जाता है। यह तो सिर्फ हाथ धुल रहे हैं, यदि आपने चरण धुलते या अन्य क्रिया भी शिवलिंग पर अर्पित कर सकते हैं, इनके लिए सात खून माफ हैं। वनडे विश्व कप 2023 के लिए टीम इंडिया की हुई घोषणा। बीते दिन भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता अजीत अगरकर व टीम के कप्तान रोहित शर्मा के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह जानकारी दी गई है कि विश्व कप में खेलने के लिए भारतीय क्रिकेट टीम में खिलाड़ियों का चयन कर लिया गया है। बता दें कि इस टीम में अधिकांश उन खिलाड़ियों को मौका दिया गया है जो एनसीए में कैंप कर एशिया कप 2023 को खेलने वाली टीम में शामिल थे। मालूम हो कि विश्व कप के लिए जिन भारतीय खिलाड़ियों का चयन किया गया है उनमें कप्तान रोहित शर्मा के अलावा विराट कोहली, जसप्रीत बुमराह, श्रेयस अय्यर, ईशान किशन, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, केएल राहुल, सूर्य कुमार यादव, अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर, शुभमन गिल और कुलदीप यादव के नाम शामिल है। वहीं एशिया कप में खेलने वाले जिन खिलाड़ियों का विश्व कप में खेलने का मौका नहीं मिला है उनमें तिलक वर्मा, संजू सैमसन और प्रसिद्ध कृष्णा के नाम शामिल हैं। इसके अलावा युजवेंद्र चहल को भी विश्व कप टीम में शामिल नहीं किया गया है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारतीय सेना ने 1965 में तीन जगहों से सीमा पार कर पश्चिमी पाकिस्तान पर हमला किया था। ताशकंद समझौता भारत पाकिस्तान युद्ध 1965 में हुआ। डी सुब्बाराव ने 2008 में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का कार्यभार संभाला। नासा के वैज्ञानिकों के अनुसार भारत पाकिस्तान सीमा रेखा सुरक्षा के लिए सीमा पर 2011 को लगाई गई फ्लड लाइटों के कारण अंतरिक्ष से दिखाई देने वाले विश्व की सर्वाधिक जगमग सीमा रेखा है। पंजाब के महाराज रंजीत सिंह का सबसे छोटा पुत्र दलीप सिंह का जन्म अठारह सौ अड़तीस को हुआ था। स्वतंत्रता सेनानी शरत चंद्र बोस का जन्म अठारह सौ नवासी में हुआ। फिल्म निर्माता यश जौहर का जन्म उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी देवांग गांधी का जन्म उन्नीस सौ इकहत्तर को हुआ था। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के दिग्गज उस्ताद अलाउद्दीन खान का निधन उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था। परमवीर चक्र सम्मानित भारतीय सैनिक मेजर धन सिंह थापा का निधन 2005 को हुआ था। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री हरचरण सिंह बराड़ का निधन 2009 में हुआ था।
वेलकम, आज हम बात करेंगे खालिस्तान समर्थक पोस्टर और भित्ति चित्र के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे खालिस्तान समर्थक पोस्टर और भित्ति चित्र के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक वीडियो में दावा किया जा रहा है कि यूएपीए के तहत प्रतिबंधित संगठन एसएफजे ने दिल्ली में जीबी प्रतिनिधियों के दौरे वाले स्थानों पर खालिस्तान समर्थक पोस्टर और भित्ति चित्र लगाए हैं। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, किसी भी जीबी संस्थान पर कोई पोस्टर भित्ति चित्र नहीं लगाए गए हैं। पेटीएम ने लॉन्च किया card payment sound box. Paytm ही वो कंपनी थी जिसने बाजार में पहली बार पेमेंट साउंड बॉक्स को लॉन्च किया था। इसकी देखा-देखी में दूसरी कंपनियों ने भी साउंड बॉक्स लॉन्च किए। इस बीच पेटीएम ने एक नया कार्ड पेमेंट साउंड बॉक्स दुकानदारों की समस्या को कम करने के लिए लॉन्च किया है। इसकी मदद से दुकानदार एक ही डिवाइस से कार्ड पेमेंट और अकाउंट में आए पैसों की जानकारी हासिल कर सकते हैं। कंपनी ने कहा है कि पेटीएम अपने प्रतिष्ठित sound box tap and pay के माध्यम से व्यापारियों को सभी Visa, Mastercard, American Express और रुपे नेटवर्क पर मोबाइल और कार्ड दोनों से भुगतान स्वीकार करने के लिए सशक्त बनाएगी, जिससे व्यापारियों को अपना व्यवसाय बढ़ाने में मदद मिले। टैप एंड पे के जरिए दुकानदार केवल पाँच हजार रुपए तक की पेमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस साउंड बॉक्स में कंपनी ने चार वॉट का स्पीकर दिया है, जो एकदम स्पष्टता से पेमेंट की जानकारी देता है। एक बार चार्ज करने पर यह बॉक्स पाँच दिन तक चल सकता है। इसमें कंपनी ने फोर जी कनेक्टिविटी दी है, जिसमें पेमेंट प्रोसेस एकदम फास्ट हो जाता है। इसके अलावा डिवाइस ग्यारह भाषाओं में भी अलर्ट प्रदान करता है, जिसे व्यापारी पेटीएम फॉर बिजनेस ऐप के माध्यम से बदल सकते हैं। साथ ही पेटीएम कार्ड साउंड बॉक्स के साथ एनएफसी सक्षम स्मार्टफोन वाले यूजर्स टैप सुविधा को उपयोग करके अपने फोन के माध्यम से भी भुगतान कर सकते हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस टीम ने पांच खिलाड़ियों वाला पांच a side hockey Asia cup 2023 का खिताब जीता है? Option A Pakistan team, option B ऑस्ट्रेलियाई टीम, ऑप्शन सी भारतीय टीम, ऑप्शन डी श्रीलंका की टीम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भारतीय टीम। अगला सवाल, हाल ही में वर्ष 2023 का दूसरा नौसेना कमांडर सम्मेलन कहां में शुरू हुआ है? Option A New Delhi, option B Lucknow, option C Surat, option D Ahmedabad. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। अगला सवाल, हाल ही में यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई ने भारत में कितने मासिक ट्रांजैक्शन का ऐतिहासिक रिकॉर्ड बनाया है? Option A 10 million, option B 15 million, option C 20 million, option D 25 million.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 10 मिलियन। अगला सवाल, बिहार में धातु प्रस्तर युगीन अवशेष निम्न में से कहां से मिले हैं? Option A Chirand, option B Chechar और Sonpur, option C Maner, option D उपयुक्त सभी से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी से। अगला सवाल, बिहार के nawada जिले के अवसर से प्राप्त अभिलेख में किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती है? ऑप्शन ए परवर्ती गुप्त वंश, ऑप्शन बी हर्यक वंश, ऑप्शन सी पाल वंश, ऑप्शन डी मौर्य वंश। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए परवर्ती गुप्त वंश। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजू देवी, मनीष सिंह, सुशील कुमार मोदी, उमेश ऋषिदेव, मिथुन कुमार, प्रमोद राम, अभिषेक पोद्दार, आनंद प्रकाश, रामचंद्र सिंह, अवध किशोर पासवान, राधेश्याम सिंह, अनवर करीम खान, एस दिनेश के के, मोहम्मद फहीम, ललित राम, रवि मोहन वर्मा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारत का कौन सा राज्य है जहां का खाना आपको बहुत पसंद है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।